नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel health care tips में, जहां हम सेहत और फिटनेस से जुड़ी नई और उपयोगी जानकारियां आपके साथ साझा करते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं फाइबर युक्त आहार के बारे में। दोस्तों, फाइबर हमारे शरीर के लिए कितना ज़रूरी है और कौन-कौन से आहार फाइबर से भरपूर होती हैं, यह जानना आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आजकल लोग पेट की समस्या से ज़्यादा परेशान रहते हैं, क्योंकि भागदौड़ की ज़िंदगी और ख़राब खान-पान जीवन शैली की वजह से अक्सर लोग अपनी डाइट पर ध्यान नहीं दे पा रहे हैं और जिसकी वजह से उन्हें पेट संबंधी बीमारियां उत्पन्न हो रही हैं। इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए एक बेहद और उपयोगी जानकारी लेकर आएँ ताकि आप पेट की बीमारियों से बच सकें। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज हम बात करेंगे उन फाइबर युक्त खाद्य पदार्थों के बारे में जिसे खाकर आप अपने पेट की समस्या को जड़ से दूर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले यह जान लेना ज़रूरी होता है कि फाइबर क्या है और यह हमारे स्वास्थ्य के लिए क्यों ज़रूरी है। दोस्तों, फाइबर हमारे पाचन तंत्र के लिए बहुत ज़रूरी होता है। यह न केवल हमारे खाने को आसानी से पचाने में मदद करता है, बल्कि यह हमें पेट से जुड़ी कई समस्याओं से बचाने में भी सहायता करता है। दोस्तों, यदि आप फाइबर युक्त आहार को अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो यह न केवल आपकी पेट की समस्या को दूर करेगा, बल्कि यह आपके वजन को घटाने में भी मदद करता है। साथ ही साथ यह दिल की सेहत को बेहतर बनाता है और ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में भी मदद करता है। अब आप जान चुके हैं कि यह फाइबर युक्त आहार हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। दोस्तों, अब आपको पता ही चल गया होगा कि ये फाइबर युक्त आहार हमारे लिए कितना ज़रूरी है। आइए जानते हैं कि कौन-कौन से फाइबर युक्त आहार को अपनी डाइट में शामिल करके आप अपनी संपूर्ण जीवन शैली को बदल सकते हैं। दोस्तों, पहले नंबर पर आता है हरी सब्जियां, लीफी वेजिटेबल्स। दोस्तों, पालक, मेथी और ब्रोकली जैसी हरी सब्जियां फाइबर का भरपूर स्रोत होती हैं। इन्हें आप अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें, क्योंकि यह न केवल आपके पाचन तंत्र को बेहतर बनाता है, बल्कि इसमें आयरन, कैल्शियम, मैग्नीशियम कई ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे स्वास्थ्य को कई गुना बेहतर बना सकते हैं। नंबर 2, फल यानी कि फ्रूट्स। दोस्तों, सेब, केला, नाशपाती और संतरा जैसे फल फाइबर से भरपूर होते हैं। यदि आप इन्हें रोज़ाना अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो यह न केवल आपके पाचन शक्ति को बेहतर बनाता है, बल्कि आपके शरीर की संपूर्ण स्वास्थ्य को कई गुना बेहतर बना सकता है।
इसलिए हमें अनहेल्दी फूड्स जैसे पिज्ज़ा, बर्गर और पैकेट बंद खाद्य सामग्री से बचना चाहिए और उसके बदले हमें शुद्ध ताज़ा फल और सब्जियों का अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए। नंबर 3, सूखे मेवे यानी ड्राई फ्रूट्स। दोस्तों, बादाम, अखरोट, किशमिश और खजूर जैसे ड्राई फ्रूट्स भी फाइबर से भरपूर होते हैं। इन्हें स्नैक के तौर पर आप अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। नंबर 4, दालें और बीन्स। दोस्तों, यदि आप राजमा, छोले, मूंग दाल और मसूर दाल जैसे खाद्य पदार्थ को अपनी डाइट में शामिल करते हैं, यह न केवल एक फाइबर का अच्छा स्रोत है, बल्कि इसमें प्रोटीन, कैल्शियम, मैग्नीशियम और कई ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बेहद ज़रूरी होते हैं। यह एक बेहतरीन कंपोजिशन है। यदि आप इन्हें अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो आपकी बीमारियां आपके नज़दीक नहीं आएंगी। जी हाँ दोस्तों, आप इन्हें अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। नंबर 5, साबुत अनाज, होल ग्रेन्स। दोस्तों, ब्राउन राइस, ओट्स, जौ, ज्वार, बाजरा, रागी जैसे साबुत अनाज को अपनी डाइट में शामिल करके आप न केवल ये मिलेट्स न केवल आपके पाचन तंत्र को बेहतर बनाते हैं, बल्कि इसमें कई ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो एक औषधि के रूप में कार्य करते हैं। यदि आप इन्हें अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो यह न केवल लंबे समय तक पेट भरने में मदद करता है, बल्कि कई सारी बीमारियों को भगाने में भी ये सहायता करता है। दोस्तों, यदि आप साबुत अनाज को अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो बीमारियां आपके नज़दीक नहीं आएंगी। दोस्तों, भारत सरकार के द्वारा कई ऐसे प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं जो मोटे अनाज को बढ़ावा दे रहे हैं। उनमें से एक है अन्नश्री योजना। दोस्तों, भारत सरकार के द्वारा यदि इस तरह की योजनाएं चलाई जा रही हैं तो आप समझ सकते हैं यह हमारे स्वास्थ्य के लिए कितना फ़ायदेमंद हो सकता है। नंबर बीज। दोस्तों, चिया सीड्स, फ्लैक्स सीड्स और कद्दू के बीज, जिसे इंग्लिश में पंपकिन सीड्स भी कहते हैं, यह न केवल फाइबर से भरपूर होता है बल्कि इसमें कई ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बेहद ज़रूरी होते हैं। दोस्तों, इन्हें आप स्मूदी या सलाद में डाल कर के भी खा सकते हैं। यदि आप चाहें तो इसका लड्डू या कई ऐसे खाद्य सामग्री बनाकर अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे द्वारा बताई गई सभी जानकारियां न केवल उपयोगी हैं बल्कि एक औषधि के रूप में कार्य करती हैं। इसलिए आप मार्केट की खाद्य से बचकर आप घरेलू यानी घर पर तैयार सामग्रियों को अपनी डाइट में शामिल करें और आप अपने जीवन शैली को बेहतर बनाएं। नंबर 7, रूट्स वेजिटेबल। दोस्तों, गाजर, शकरकंद और चुकंदर जैसी जड़ वाली सब्जियां फाइबर का एक अच्छा स्रोत होती हैं। आप इन्हें साबुत या उबालकर या सलाद के रूप में किसी भी तरह से खा सकते हैं। दोस्तों, आपको पता ही है कि चुकंदर और गाजर एक ऐसी वेजिटेबल्स हैं जो न केवल पाचन तंत्र के लिए बेहतर होते हैं, बल्कि अक्सर एनीमिया या खून की कमी जैसी समस्याओं में ये इस्तेमाल किए जाते हैं। खासकर यह एक औषधि के रूप में कार्य करते हैं। आप जानते होंगे डॉक्टर के द्वारा अक्सर यह सलाह दिया जाता है कि आप अपनी डाइट में गाजर और चुकंदर को ज़रूर शामिल करें। Cold drink, pizza, burger, chowmein जैसे खाद्य पदार्थ को अपनी डाइट में शामिल करने से बचना चाहिए। इसके जगह पर हरी पत्तेदार सब्जियां, छाछ, दही, मठा, दूध, घी खाद्य सामग्री को यदि अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो यह न केवल आपके स्वास्थ्य को बेहतर बनाता है बल्कि आपके पैसे को भी बचाता है। दोस्तों, इसलिए हमें घर पर बनाई हुई सामग्री का ही इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, अब आपको समझ में आ गया होगा कि फाइबर युक्त कौन-कौन से आहार होते हैं। आइए जानते हैं कि इन आहार को खाने से आपको कौन-कौन से स्वास्थ्य लाभ और मिल सकते हैं। दोस्तों, फाइबर युक्त आहार खाने से हमारा पेट सदैव साफ रहता है, कब्ज की समस्या दूर होती है और कोलेस्ट्रॉल भी कम रहता है। साथ ही साथ यह वजन घटाने और हमारे शरीर में ऊर्जा को बनाए रखने में भी मदद करता है। दोस्तों, यदि आप फाइबर युक्त आहार को अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो आप हमेशा ऊर्जावान महसूस होते हैं, क्योंकि आप जानते होंगे जब आपके पेट में किसी प्रकार की समस्या रहती है तो आपका भोजन डाइजेस्ट नहीं होता है, जिसकी वजह से आपके शरीर भारी भारी महसूस होती है। और जब आप इन फाइबर युक्त आहार को अपनी डाइट में शामिल करेंगे तो निश्चित तौर पर ये आपके पेट को स्वस्थ बनाएगा और आप हमेशा ऊर्जावान महसूस करेंगे। दोस्तों, आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि ये वीडियो कैसी लगी और यदि आप किसी अन्य जानकारी को जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अपनी टॉपिक बता सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।